कल्पना करें, एक ऐसी दुनिया की जहां आपके शब्द सिनेमाई रोमांच में बदल जाते हैं, जहां आपके द्वारा बनाई गई हर वाक्य एक विजुअल ओडिसी बन जाती है। यह अब साइंस फिक्शन नहीं है, यह वास्तविकता है जिसे हम revolutionary text to video generator AI tool के साथ अपना रहे हैं। ऑनलाइन कई ai video generator उपलब्ध हैं, जैसे कि क्लिंग एआई। हमने हाल ही में इस पर एक वीडियो बनाया है, लेकिन यह भी मुफ्त है और इसमें कई फीचर्स के साथ उपयोगकर्ता के अनुकूल है। तो बिना किसी देरी के आइए प्रस्तुत करते हैं हाइपर एआई, एक नया ai video generator मॉडल। ये टेक्स्ट और इमेज को वीडियो में बदल सकता है और यहाँ तक कि आपके मौजूदा वीडियो को भी फिर से रिपेंट कर सकता है। यह टूल सब कुछ संभव बनाता है और सबसे दिलचस्प बात यह है कि यह फ्री है। जब आप हाइपर एआई होम पेज पर पहुंचें तो ट्राई फॉर फ्री पर क्लिक करें। आगे बढ़ने के लिए आपको एक अकाउंट बनाना होगा। आप अपने गूगल या डिस्कॉर्ड क्रेडेंशियल्स का उपयोग करके एक खाता बना सकते हैं। एक बार जब आपने अकाउंट बना लिया तो आपका इंटरफेस इस तरह दिखाई देगा। आप हाइपर एआई की प्रीवियस क्रिएशंस देखेंगे। पृष्ठ के टॉप पर आपको अपने वीडियो बनाने के लिए फीचर्स मिलेंगी। यहाँ छह विकल्प उपलब्ध हैं: text to video, image to video, extend duration, video enhancer, video to video, text to image. ये सभी हाइपर एआई में हाल ही में आए नए फीचर्स हैं। ठीक है, आइए हाइपर एआई के साथ वीडियो क्रिएशन जर्नी शुरू करें। सबसे पहले मैं text to video फीचर के साथ वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। टूल चुनने के बाद आपको पृष्ठ के नीचे एक प्रॉम्प्ट बॉक्स दिखाई देगा। यहाँ हमें अपना टेक्स्ट प्रॉम्प्ट दर्ज करना होगा। मैं इस प्रॉम्प्ट का उपयोग करूंगा। प्रॉम्प्ट दर्ज करने के बाद आप यहाँ से एक आर्ट स्टाइल चुन सकते हैं। अगली सेटिंग्स में आपको सीड और वीडियो ड्यूरेशन के विकल्प मिलेंगे। आप एस्पेक्ट रेशियो चुन सकते हैं और वर्तमान में दो और चार सेकंड का वीडियो मुफ्त में उत्पन्न कर सकते हैं। यहाँ मैं दो सेकंड की ड्यूरेशन का चयन कर रहा हूँ, लेकिन आप हाइपर एआई के साथ एचडी में चार सेकंड का वीडियो जनरेट कर सकते हैं। यदि आप लंबा वीडियो चाहते हैं तो आपको प्रीमियम प्लान का उपयोग करना होगा। अब वापस आकर वीडियो जनरेट करने के लिए क्रिएट बटन पर क्लिक करें।
वीडियो जनरेट करने में कुछ समय लगेगा और यहाँ यह है।
हमारा वीडियो तैयार है।
यह काफ़ी अच्छा है। यदि आपको वीडियो पसंद नहीं आता है तो आप यहाँ से रीजनरेट बटन पर क्लिक करके इसे फिर से जनरेट कर सकते हैं।
ठीक है, अगला विकल्प Video To Video है। मैं इस फीचर के बारे में थोड़ी देर में चर्चा करूंगा। वीडियो डाउनलोड करने के लिए यहाँ से डाउनलोड आइकन पर क्लिक करें। ठीक है, आइए अगले फीचर पर चलते हैं। मोड बदलने के लिए यहाँ क्लिक करें और फिर टूल चुनें। इस बार मैं इस टूल का चयन करूंगा। एक्सटेंड ड्यूरेशन टूल चुनने के बाद प्रॉम्प्ट एंटर करें। मैं उसी प्रॉम्प्ट का उपयोग करूंगा। ठीक है, अब वीडियो अपलोड करें। मैं पुराने वाले का उपयोग करूंगा और इस फीचर की कॉस्ट 10 पॉइंट्स होगी। आप सीड को भी मैनेज कर सकते हैं। इसके लिए बस सेटिंग विकल्प पर क्लिक करें और आपको यहाँ सीड बॉक्स मिलेगा। यदि आप चाहें तो इस सीड को एंटर कर सकते हैं।
उसके बाद सब कुछ सेट हो जाएगा। अपना रिजल्ट प्राप्त करने के लिए बस अब क्रिएट बटन पर क्लिक करें और यहाँ ये है। इस बार हाइपर एआई ने चार सेकंड लंबा वीडियो उत्पन्न किया है। ठीक है, इस तरह आप हाइपर एआई के साथ टेक्स्ट प्रॉम्प्ट से वीडियो बढ़ा सकते हैं। अब आइए image To Video विकल्प आजमाते हैं। Image to video generator tool चुनने के बाद हमें वह इमेज अपलोड करनी होगी जिसे हम एनिमेट करना चाहते हैं। इमेज अपलोड करने के बाद दृश्य विवरण या प्रॉम्प्ट दर्ज करें। आप इसे छोड़ भी सकते हैं। मेरा सुझाव है कि बेहतर परिणामों के लिए एक अच्छा प्रॉम्प्ट प्रदान करें। प्रॉम्प्ट दर्ज करने के बाद बीज गति स्तर और अवधि सेट करें। एक बार सब कुछ सेट हो जाने के बाद जनरेट बटन पर क्लिक करें। ठीक है, अब आइए हाइपर एआई के Video To Video फीचर पर चर्चा करें। Video To Video टूल चुनने के बाद संदर्भ वीडियो अपलोड करें। आप अपने हाइपर एआई द्वारा उत्पन्न वीडियो का भी उपयोग कर सकते हैं। उदाहरण के लिए मैं इस वीडियो को 3D स्टाइल के वीडियो में बदलना चाहता हूं। वीडियो क्लिप अपलोड करने के बाद आर्ट स्टाइल चुनें। आप अतिरिक्त प्रॉम्प्ट भी जोड़ सकते हैं। उसके बाद जनरेट बटन पर क्लिक करें और यहाँ ये है, हमारा वीडियो तैयार है। यह पूरी तरह से काम करता है। अब मैं हाइपर एआई की सबसे दिलचस्प विशेषता साझा करने जा रहा हूँ। इस फीचर के साथ आप वीडियो में किसी स्पेसिफिक ऑब्जेक्ट को कस्टमाइज कर सकते हैं। उदाहरण के लिए मैं इस महिला को एक एलियन में बदलना चाहता हूँ। ऐसा करने के लिए वीडियो अपलोड करें और फिर यहाँ से वेरी रीजन बटन पर क्लिक करें। अब हमें एरिया का सिलेक्ट करना होगा। यदि आप किसी ऑब्जेक्ट पर क्लिक करते हैं तो एआई स्वचालित रूप से एरिया का सिलेक्ट करेगा। एरिया का चयन करने के बाद प्रॉम्प्ट बॉक्स में रिप्लेसमेंट ऑब्जेक्ट प्रॉम्प्ट दर्ज करें और फिर जनरेट बटन पर क्लिक करें और यहाँ हमारा रिजल्ट है। ठीक है दोस्तों, मैं अब हमारे वीडियो को समाप्त करूंगा, लेकिन मुझे अपने विचार बताएं।
और हमेशा की तरह मैं आपके साथ साझा करने के लिए नवीनतम और सबसे कूल AI टूल्स की तलाश में रहूंगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें और अधिक कंटेंट के लिए जुड़े रहें।